हेलो फ्रेंड्स, और आज की इस वीडियो में एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन, और ये इन्फॉर्मेशन होने वाला है परफ्यूम्स और डीपी ऑयल के अंदर। ये बहुत लोगों का ये क्वेश्चन था कि जो है हमारी डीपी ऑयल और परफ्यूम का जो कॉम्बिनेशन होता है, जो मिक्सिंग का जो फार्मूलेशन होता है, वो एवरेज कितने दिन तक हमें मिक्स करके रखना चाहिए, और इसी के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। और उससे पहले ये जो है मैंने ग्लास के बॉटल में जो है मिक्स करके रखा हुआ है परफ्यूम, और ये है हमारे पास डीपी ऑयल, और ये है फार्मिको कंपनी का डीपी ऑयल। और इनका रिज़ल्ट वैसे तो मुझे अच्छा ही लगा। अगर आप कहीं यूज़ किए होंगे या फिर समय में कहीं यूज़ आप करके देखे होंगे तो आप ज़रूर बताइए कि इस कंपनी का जो है डीपी ऑयल जो है कितना अच्छा होता है या फिर कैसा होता है। और उसके बाद जो है कुछ क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअल में जो हमारा मिक्सिंग का जो तरीका है वो एवरेज कितने दिन तक रखना सही होता है। अब जो है हम बात करते हैं टॉपिक्स के ऊपर कि लोगों का तो क्वेश्चन वैसे बहुत सारे जो है आए हुए थे कि जो मैक्सिमम जो टाइम है परफ्यूम और डीपी ऑयल को मिक्स करने का वो क्या है। तो कई लोगों का ये था कि दो से तीन दिन कर सकते हैं, या फिर आ, कई लोगों का ऐसा था कि दस दिन एवरेज रखना चाहिए, और कई लोगों का ऐसा था कि वो पंद्रह से बीस दिन का भी टाइम देने के लिए बोल रहे थे। तो एक्चुअल में यही होता है कि आ, लोग इसमें कंफ्यूज ज़रूर हैं कि आ, कितने दिन तक जो है वो एवरेज टाइमिंग के साथ हमें जो है मिक्स करके रखना चाहिए। तो मैंने भी जो है ट्राई किया और मैं पहले जो है दो से तीन दिन ही रखता था। उसके बाद मैं ये जो परफ्यूम्स रखा हुआ हूँ ये मेरे को मिनिमम हो गया पंद्रह दिन एवरेज मिक्स करके रखे हुए। और इसका जो है रेशियो मैं डाला हूँ वन फोर के में, मतलब हंड्रेड ग्राम हमारा जो है परफ्यूम्स इसमें डले हुए हैं और फोर हंड्रेड ग्राम जो है हमारा डीपी ऑयल जो है इसमें मिक्स हुआ है। लोगों का कन्फ्यूज़न यही होता है कि जो परफ्यूम्स आप ख़रीदते हो तो उसमें आपका जो एक्चुअल में जो क्वालिटीज़ होती हैं वो सबसे ज़्यादा डिपेंड वो करता है, ना कि आप जैसे दस दिन या पंद्रह दिन के ऊपर आप डिप करके रख दिए, मतलब मिक्स करके रख दिए तो आपका परफ्यूम की क्वालिटी जो है अच्छी हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ये आपका मत है कि अगर हम डीप कर अगर हम मिक्स करके रखें तो हमारी जो परफ्यूम की क्वालिटी है वो बढ़ जाएगी, ऐसा नहीं होता। होता है, लेकिन ये एवरेज दो से तीन दिन के अंदर ही रिज़ल्ट इसका मिल जाता है।
तो कोशिश करें कि जो भी आप परफ्यूम्स खरीदें वो परफ्यूम्स जो है टॉप नोट्स में होनी चाहिए। मतलब आप देखेंगे, आप देखे भी होंगे कि नोट्स, नोट्स के ऊपर कई लोगों को पता ही नहीं होता कि नोट्स क्या होता है। तो उसमें तीन टाइप के नोट्स जो है आते हैं, मतलब एक होता है हमारा बेस नोट, दूसरा होता है हमारा मिडिल नोट और तीसरा होता है हमारा टॉप नोट्स। आप कभी भी सर्च करके देखिए कि नोट्स क्या है, उनके बारे में आगे मैं और वीडियो जो है बनाऊंगा कि नोट्स को कैसे अपना डिफाइन जो है करना है। तो ये तीन तरह के जो नोट्स होते हैं। तो क्या होता है अभी मार्केट्स में जो परफ्यूम्स मिलते हैं उसमें नोट्स का तो कोई अता पता ही नहीं होता है। तो मेरा सजेशन यही है कि आप जो भी परफ्यूम्स खरीदें उनसे आप पूछिए कि ये टॉप नोट्स में आते हैं कि नहीं। अब टॉप नोट्स का मतलब ये होता है कि उसमें जो कई प्रकार के जो है इंग्रेडिएंट्स जो है मिलते हैं, तो उस इंग्रेडिएंट का जो है मिक्सचर उस परफ्यूम में बिल्कुल होनी ही चाहिए। और अभी मार्केट में ऐसा परफ्यूम्स आते हैं जिनका नोट्स का तो आ, देखें को तो पता ही नहीं रहता कि क्या नोट्स डला हुआ है कि नहीं डला हुआ है, और एक्चुअल में हम वो क्वेश्चन करते ही नहीं है, भूल जाते हैं। तो हमसे तो हमारा सबसे बड़ा रीज़न ये नोट्स ही है। अगर टॉप नोट्स का आप परफ्यूम यूज़ करोगे तो डेफिनेटली वो आपका जो है क्वालिटी उसमें अच्छी होगी और आपको वो आपका दो से तीन दिन भी आप परफ्यूम और डीपी ऑयल को मिक्स करके रखोगे तो आपका परफ्यूम जो है बेहतर क्वालिटी देगा और उसमें आपको पंद्रह दिन बीस दिन का जो है वेट और समय जो है नहीं देना पड़ेगा। तो फिलहाल जो है हम इसे थोड़ा सा ट्रायल जो है लेते हैं। और ये है केलकर का परफ्यूम, इसके बारे में काफ़ी जो है वीडियो मैं बना चुका हूँ। थोड़ा सा कुछ कुछ ट्रायल जो है हम लेते हैं कि क्या होने वाला है इसमें। आपको थोड़ा सा नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन जो परफ्यूम्स है वो कुछ दिखाने की कोशिश करूंगा मैं। ये प्योर वाटर कलर में, मतलब वाइट में है, इसमें कोई कलर का ऐसा मिक्सिंग नहीं हुआ है। और यह है पाइनएप्पल, पाइनएप्पल का परफ्यूम। तो इसे हम थोड़ा सा ट्राई जो है करते हैं। तो ये हमारा जो है अगरबत्ती अच्छी तरीके से जो है डीप हो चुका है। अब इसे हम कुछ टाइम के लिए जो है सूखने के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद हम जो है इसका जला के जो है ट्रायल जो है देखेंगे। तो इस वीडियो में आज इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कुछ नए टॉपिक्स को लेकर। और अगर हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड मैं कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूं जो आपकी अगरबत्ती बिजनेस के लिए यूज़फुल होंगे।